हेलो फ्रेंड्स आज ही क्लास में हम कल का ही टॉपिक कंटिन्यू करने वाले हैं कल हमने रशास्त पर जो रचनाय थी और रचनाकार थे उनमें 10 पढ़ लिये थे नेक्स्ट आज 11 से पढ़ेंगे ठीक है इसके पहले जो भी वीडियो अभी अभी मैं लेटस्ट अपलोड कर रही हूँ आपको देखते जाना क्योंकि एक्जाम के परपस से बहुत जादा इंपोर्टेंट है आपकी डिमांड के आधार पर मैंने यह सारी चीज़े रेकॉर्ड करना शुरू किया है ठीक है वैसे हम यह क्लास में रगुलर पढ़ाते ही है ठीक है तो जितने भी मैंने अभी तक डाले हुए वीडियो यूटूब पर तो उनको सबको अच्छे से दे सत्री सताब्दी तो याद कर सकते हैं हम इसको योग से कितने लोगों का योग है तीन लोगों का योग है त्रीमल क्या है तीन लोगों का योग सत्रवी सताब्दी तो योग तरंगनी किसका है ब्रहत्रीमल भट का है आयरवेद प्रकाश माधव उभाध्या है तो माधव न निदान में स्रिष्ट है उसमें रोगों के निदान के बारे में बताया है बहुत अच्छे से बताया है ठीक है तो आप ऐसे याद कर सकते कि माधव निदान ने सब जगर पर प्रकाश डाला है है ना आयुरवेद पर किसने प्रकाश डाला है माधव ने ही प्रकाश डाला है तो ये लेकिन ये माधव उपाध्याय अलग हैं, माधव निदान वाले वो अलग हैं, उनका काल सात्वी सदी होता है, ध्यान रखिएगा, माधव निदान वाले जो माधव हैं, सात्वी सदी, ब्रंद माधव नौवी सदी, और माधव उपाध्याय कौन से हैं, चोद्वी तो इनका जो ग्रंत होगा वो निदान से संबंदित होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है माधो पाद्याय का आरवेद प्रकास रस्षास्ते संबंदित है ठीक है भैशज रतनावली गोविन दासेन बड़ा फेमस है इनको तो याद कराने की जरुवत नहीं है कई बार कोशन एक्ज कि कि अध्यार बादि है वाल इनके इनकी विग्ञान दो भागमे और आयरवेध नेनकी कई भुक हैं अभी लिटस्ट में ऐनके एसा कोशन भी पूछा गया था कि निवनमेंसे कौनसी यादव जी तुरिकरम जी की बुक नहीं है तो आपको याद रखना पड़ेगा तो यादव जी तुरिकरम जी ऐसा लगता ना कि दो दो नाम है यादव जी तुरिक्रम जी जिए द्रफगोण विज्ञान को दो और प्रियवत शर्मा ने क्या लिखा है पांच पार्ट में लिखा शायद वो छूट गए यहां पर प्रियवत शर्मा लिख नहीं पाई हूं मैं तो आप लिख लीजेगा द्रवगोर विज्ञान के पांच भागों में किसने लिखा है प्रियवत शर्मा और इनका काल कितना ह तो यादाव जी तरक्रम जी का हुई 20 सदी, प्रियवर सर्मा का 20 सदी, इनके 5 है, तो प्रिय में पा है, पा से 5 याद कर ले ना, इनके 2 नाम है, तो दो याद हो जाएगा, ठीक है, रस तरंगनी सदानन शर्मा, ये भी कई बार पूछा है, तो 20 साल के जब बच्चे होते तो उनके रिदय में आनंद की तरंगे उठती है, 21 का होने वाला मेरी शादी होने वाली है, 21 आइडिया लेज होती है, तो 20 साल में उसको तरंगे उठने लगती आनंद की, तो 20 साल में आनंद की तरंगे, रस तरंगनी सदानन शर्मा की है, पारद सहिंदा निरंजन गुप्त, तो पारद क्या है गुप्त बोलते ना कि पारद का गुप्त दान वगएरा कुछ पूजा वगएरा होती है ना पारद रस शास्त में आपने पढ़ा होगा तो ऐसी याद कर सकते हैं निरंजन गुप्त की है ठीक है रस चूरामडी तो मैंने आपको बोला था अच्छे से दिवका है ठीक है रस सार भिख्षो गोवट आचारिय तो भिख्षो भी सार की बातें करते हैं कभी-कभी रस कर रच्डे तंत्र ठाल तो भगवत गवंद पादा चारिय देखो भगवत गीता आप सुनते हैं तो आपकाANGबे बहुत निरमल बना रहता है तो भगवत गोव बता दिये कि मेरे पास जो अबिलेबल रिसोर्सेस हैं उन में से मैंने बनाया हुआ है वो सकता है कुछ सन जो है गलत हूँ तो आप उसको एक बार अपने नोट्स वगर आपके पास जो भी अबिलेबल होगे उसे नोट्स से क्या वो सब जगे एक जैसा ही होगा तो उसको क्र आपने वाले हैं द्रभगुन का आपने बोला था शायद है ना तो उसको भी हम दो पार्ट में कवर करेंगे तभी आप रेगुलर ब्ला बैचिस का आप डेमो ले सकते हैं तो पीजी आर्वे प्रिजनम आपको डाउनलोड करना है प्लेस्टोल पर जाकर और आप वहां से टैमो ले सकते हैं थैंक यू सो मच